नमस्कार। बहुत उत्साहित हैं सब लोग ऑनलाइन वैदिक एस्ट्रोलॉजी फाउंडेशन कोर्स को लेके। मैंने फीडबैक लिया अपने उन सभी पार्टिसिपेंट से कि जो पिछला कोर्स हुआ उसमें उनको कोई अड़चने आई क्या, या कोई चीज़ समझ में ना आई हो। तो जितने लोगों का फीडबैक आया उसमें पहली चीज़ जो उनको सबसे ज़्यादा एक्साइट कर रही है वो यह है कि वो इंटरप्रेट कर पा रहे हैं। इंटरप्रेट का मतलब क्या है? वो जोड़ के प्लेनेट के शब्दों को, राशियों के शब्दों को और जो भाव जिन्हें हम केबी वैदिक एस्ट्रोलॉजी में कह रहे हैं बॉक्सेस ऑफ लाइफ, जब उन तीनों को वो आपस में कंबाइन करते हैं तो एक्यूरेट इंटरप्रेट कर पा रहे हैं। जैसे कि केतु, केतु को मैंने कीवर्ड दिया है मैजिक, और राशि, बारह राशियां हैं, उनमें से कर्क राशि को मैं कहता हूं आभास की राशि, इंट्यूशन की राशि। और जो चौथा बॉक्स है जन्म कुंडली में, उसको वैदिक ज्योतिष में कहा गया है कि वो जमीन, जायदाद और प्रारंभिक शिक्षा से संबंधित है। जब इन तीनों को कंबाइन कर देते हैं ना केबी के चार्ट में, तो आता है जादू, इंट्यूशन में बिल्डिंग और शिक्षा के लिए। तो ये एक लाइन डिफाइन कर रही है कि केबी का मैजिक क्या है। और ये हर एक व्यक्ति की जन्मपत्री में केतु का अर्थ जादू ही है, जादू, रहस्य। और प्रत्येक व्यक्ति की जन्मपत्री में कर्क राशि का अर्थ है आभास, इंट्यूशन, केयर। तो वो कौन से खाने में है ये कॉम्बिनेशंस, उससे डिस्क्राइब होता है इंटरप्रिटेशन। हर किसी का केतु उसे एक जादुई शक्ति देता है, खराब नहीं है। ऐसे ही राहु, उसका एक विशेष गुण है, वो विशेष गुण है ध्यान, हेडिंगनेस, यानी कि सारा दिन ध्यान कहाँ रहता है। तो राहु जिस राशि में होगा और जिस लाइफ के बॉक्स में होगा ना, ध्यान वहीं पर बना रहेगा। आपने नोटिस किया होगा ना, आपके आसपास या आपका अपना ध्यान एक ही विषय में ज्यादातर समय रहता है और पिछले बहुत से बरसों में वो सोच वैसी ही रहती है, उसी के अनुसार व्यक्ति चलता रहता है।
इस तरीके से इंटरप्रिटेशन का जो पहला मेथड है वो है प्लेनेट, राशि और जीवन के संदर्भ यानी कि बॉक्स को कनेक्ट करते हुए एक ऐसे वाक्य की रचना करना जो खट से कनेक्ट हो कि अरे ऐसा ही तो हो रहा है। तो ये रीडिंग का पहला स्टेप है जो हम पहले दिन ही शुरू कर देते हैं। फिर इससे आगे लाइफ के कौन से डिपार्टमेंट ऐसे नौ कॉम्बिनेशन से कैसे गवर्न हो रहे हैं, फिर हम दूसरे दिन उसकी ओर बढ़ते हैं और इसको मैच करते हैं पास्ट लाइफ के इवेंट से। पहले इंटरप्रिटेशन करना, फिर अलग-अलग संदर्भों में उसको देखना, अलग-अलग लाइफ कॉन्टेक्स्ट्स में देखना कि उसकी मीनिंगफुलनेस क्या है, और फिर उसके बाद अलग-अलग समय पर यानी कि लाइफ टाइम लाइन, जिसे वैदिक ज्योतिष में महादशा और अंतर्दशा कहा गया है, तो कौन से टाइम स्लैब में क्या अनुभव हुआ और क्या घटित हुआ, अपनी ही जन्मपत्री में उसको एक्यूरेटली मैच करना है। ये एक प्रैक्टिस का विषय है, क्योंकि अगर आपने अपनी ही लाइफ के पास्ट इवेंट्स को एक्यूरेटली मैप कर लिया तो वो मेथड स्पष्ट हो जाता है जिससे आप लाइफ पैटर्न को डिकोड कर पाते हो कि जब इन प्लैनेट्स का कॉम्बिनेशन होता है तो जीवन में क्या घटित होता है। बहुत ही लॉजिकल है, गणित का विषय है। और इसमें जो मेरी रिसर्च रही है वो यही है कि ग्रहों का एक पर्टिकुलर मीनिंग डिफाइन करना। इससे पहले ज्योतिष में चैलेंजेस क्या हैं, किसी ने भी ग्रहों के जो एप्ट मीनिंग हैं, जो परिभाषिक शब्द हैं, फिक्स नहीं किए, मिक्स हो जाते हैं। ऐसे ही राशियों के जो परिभाषिक शब्द हैं किसी ने अभी किया नहीं था। और फिर जो बारह संदर्भ हैं जीवन के, जिन्हें भाव कहा जाता है वैदिक ज्योतिष में, उनके कॉन्टेक्स्ट क्या है, वो जीवन के किस कॉन्टेक्स्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, इस पर किसी ने प्रयास नहीं किया था। मैंने करीब बीस बाईस हजार हॉरोस्कोप्स जो आज तक मेरे पास लोग आए और मैंने उनका लाइफ पैटर्न देखा, उसका डेटाबेस बना के डेटा एनालिटिक्स करके ना वो डेफिनेशंस को फिक्स कर लिया। वही हम इस कोर्स में शेयर करते हैं, इसलिए सब लोग बहुत अच्छे से रिलेट कर पाते हैं। इंटरप्रिटेशन एक पक्ष है जो कि दो तीन दिनों में फॉर्मूला सीखकर उसकी प्रैक्टिस करते हुए फैक्ट्स के साथ मैच करते हुए दिखने लगता है।
और जब एक बार पास्ट के इवेंट्स एक्यूरेटली मैच होने लगते हैं, क्योंकि उसको आपसे बेहतर दूसरा आदमी कैसे मैच करेगा, जो उस वक्त का एक्सपीरियंस था, अनुभव था, चाहे खुशी थी, चाहे गमी थी, चाहे पीड़ा थी, वो तो आप ही बेहतर रिलेट कर सकते हो अगर आपको कोई बता दे कि ये डॉट्स इस फॉर्मूला से कनेक्ट करने हैं। जब वो कनेक्ट होने लगते हैं और फिर दो तीन महादशाओं में वो दिखाई पड़ता है कि जब भी ये पैटर्न आता है, जब भी ये कॉम्बिनेशन प्लैनेट्स के आते हैं, तो सेम एक्सपीरियंस होता है। जब ये मैचिंग होने लग जाती है, जब ये रिलेट होने लग जाता है, फिर क्या तो पास्ट और क्या फ्यूचर। इसलिए मैं ये नहीं कहता कि प्रेडिक्शन होती है, नहीं नहीं नहीं, इंटरप्रिटेशन होता है। और इंटरप्रिटेशन करने के लिए सही फार्मूला और प्रैक्टिस की जरूरत है। आप लोग जब ऑनलाइन कोर्स करते हो तो आप इस प्रकार से आपकी पत्री बनती है, जहां पर बड़ा सिंपल है कि मंगल का अर्थ है ताकत, स्ट्रेंथ, और एरीज का अर्थ है स्पॉन्टेनियस रिसॉल्व यानी कि मेष राशि। और किस कॉन्टेक्स्ट में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, सोच को साकार करने में। तो केबी के होरोस्कोप में क्या है, केबी की ताकत क्या है, ऐसे सवाल अगर हम जन्म पत्री में करते हैं, केबी की ताकत है स्पॉन्टेनियस रिजॉल्व या सोल्यूशन देने में, सोच को साकार करने के लिए। इस प्रकार से आप सेंटेंसेस को बनाना सीखते हो और फिर रिलेट करना सीखते हो। सरल है ना? यो मैंने आपको पहले कहा कि केतु है मैजिक और रहस्य, और ये कर्क राशि में है इंट्यूशन और केयरिंग, और ये है लर्निंग्स, लैंड एंड बिल्डिंग्स। जब हम इन तीनों शब्दों को कनेक्ट करते हैं तो केबी का मैजिक है केयर एंड इंट्यूशन में, बिल्डिंग्स और बेसिक एजुकेशन के बारे में। ये जो नौ सेंटेंसेस आपके निकल कर आते हैं, सबसे पहले आपको एक सोचने का फ्रेम मिलता है कि अरे हाँ, है तो कुछ ऐसा ही, जब ऐसा करते हैं तो ऐसा होता है। जब ये चीजें स्पष्ट हो जाती हैं ना, फिर आता है कि क्या करना चाहिए। फिर हम इनको अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट्स में, जैसे पैसा कहाँ से आएगा, ये भी इसी कॉम्बिनेशन में दिखता है। ये व्यक्ति क्या करेगा, इसकी एजुकेशन कैसी होनी चाहिए बच्चों के संदर्भ में, और जो लोग सफल हैं उन्होंने क्या एजुकेशन पाई, क्या किया, तो वो जीवन में बहुत अच्छा कर रहे हैं। ये सारी की सारी कोरिलेशंस की आप प्रैक्टिस करते हो। और जब ये प्रैक्टिस हो जाती है, पहले अपनी जन्मपत्री पर, फिर घर के पाँच दस हॉरोस्कोप्स के ऊपर, आपको कोई भी पत्री सामने आते ही ऐसे दिखाई देने लगती है जैसे अखबार सामने आ गया हो। इवेंट्स दिखाई देने लगते हैं।
एक नई भाषा भी सीखते हैं ना तो समय लगता है लिखने में, बोलने में, सोचने में। ऐसे ही ज्योतिष है, ग्रहों की, राशियों की और लाइफ के अलग अलग संदर्भों की भाषा है ज्योतिष। और हम इसे एक एक दिन एक एक स्टेप आगे आगे बढ़ते रहते हैं और हम लोग चौथे और पांचवें दिन संबंधों के ऊपर बात करते हैं। उसमें मैंने भरत मुनि के नाट्य शास्त्र से रस सिद्धांत को लिया, क्योंकि मैंने देखा कि हर संबंध में हम एक रस की अनुभूति चाहते हैं, हम उसमें एक असेंस चाहते हैं। पर किसी व्यक्ति के होरोस्कोप में प्लैनेट्स कैसे हैं तो उसी प्रकार का वो आभास देगा, ये पढ़ना आ जाता है। इससे पत्रियों को मैच करने में सहायता मिलती है। पैसे के मामले में कि पैसा कौन सा फंक्शन करने से, कौन सी एक्टिविटी करने से, कौन सा कर्म करने से, किस प्रकार के ज्ञान से, किस संदर्भ से पैसा आएगा, ये जन्म पत्री में दिखाई पड़ता है। और इसके अलावा आपके सभी प्रश्न, क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसने किया, कब किया, क्यों किया, ये छह मूलभूत प्रश्न हैं। और फिर इसको अगर आपने डिकोड कर लिया ना वैदिक एस्ट्रोलॉजी के सिद्धांतों के अनुसार, तो ये भी दिखने लग जाता है क्या होगा, कब होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, क्यों करेगा, ये भी दिखता है। पर मामला प्रैक्टिस का है। इसके अलावा हम लोग दो दिन लगाते हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजी रेमेडीज पर। और मैंने क्या देखा, मैंने अलग-अलग कल्चर में देखा, बहुत सारे सेलिब्रिटीज टैटूज बनवाते हैं। तो जिनसे मेरा परिचय रहा या मैंने उनसे पूछा और मैंने उनके होरोस्कोप में देखा, उनको किसी ने ज्योतिष के आधार पर तो नहीं बताया था, पर उनका एक्सपीरियंस था कि ये टैटू बनवाने के बाद उनके जीवन में बहुत भारी चेंज आया, अच्छे वाला चेंज आया। तो मैंने उसको एस्ट्रो बेसिस डिकोड कर लिया। तो किस व्यक्ति को कौन सा सिंबल अपनी बॉडी पर कहां पर बनवाने से क्या लाभ हो सकता है, ये किसी की भी जन्मपत्री से निकाला जा सकता है। फिर इसके अलावा जेमस्टोन्स कौन से पहनने चाहिए, मंत्र कौन सा धारण करना चाहिए, कौन से देवी देवता हमारे इष्ट देवी देवता हो सकते हैं, बस ऐसे से उपचार हैं। और खुद पढ़ना सीखना बहुत ही सरल है, क्योंकि इसका जो टोटल फ्रेमवर्क है ना, मैंने श्रीमद् भगवद गीता के आधार पर डिजाइन किया है। मुझे ऐसा लगता है कि जीवन में स्पष्टता देने वाला अगर कोई ग्रंथ है तो वो श्रीमद् भगवद गीता ही है।
और भगवान कृष्ण से बेहतर एडवाइजर तो कोई हो ही नहीं सकते। तो उन्होंने जो फ्रेमवर्क दिया है सोचने का कि जो भी संसार में घटित हो रहा है उसके पांच कारक हैं। और मैंने जब श्रीमद् भगवद गीता के दृष्टिकोण से ज्योतिष को देखा तो मैंने क्या देखा कि कर्ता हैं ग्रह। ज्योतिष के संदर्भ में जो करने वाले हैं ना वो ग्रह हैं, और जो राशियां हैं वो हैं उनके साधन यानी कि रिसोर्सेज। राशियां एक बेसिक फ्रेमवर्क हैं सोच का, व्यवहार का, एनवायरनमेंट का। जैसे केबी के चार्ट में जो लगन यानी कि पहला बॉक्स है वो मेष राशि का है, तो वो जो मेष राशि है वो स्पॉन्टेनियस रिजॉल्व देने वाली राशि होती है। तो केबी को जो जो केबी का मेंटल एनवायरनमेंट है, जब भी उससे कोई बात करता है तो केबी को एक ही एक ही चीज उसके दिमाग में आती है कि इसका स्पॉन्टेनियस रिजॉल्व क्या हो सकता है, इसको क्या समाधान दूं मैं। तो ये पर्सनैलिटी ट्रेट्स साइंस के पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं। अपने यहाँ पर मून साइन के बेस पर, पश्चिम में सन साइन के बेस पर। इसका अर्थ यह है कि चंद्र किस राशि में है उसके आधार पर, और सूर्य किस राशि में है उसके आधार पर सन साइन है। और लोगों ने बहुत अच्छे से रिलेट किया है कि इट वर्क्स। और वैदिक ज्योतिष कहता है कि आपका लगन क्या है। लगन का अर्थ है आपकी लगन कहां लगी हुई है। सिंपल ना। ऐसे करके हम लोग जब वैदिक ज्योतिष के दृष्टिकोण में श्रीमद् भगवद गीता का फ्रेमवर्क लगाते हैं तो टोटल क्लैरिटी हो जाती है। साधन है राशियां। और फिर भगवान कहते हैं कि जो तीसरा कारक है, तीसरा कारक है व्यवस्था। व्यवस्था क्या होती है? सिस्टम्स। तो जन्म पत्री के अगर आप खाने देखोगे, बारह खाने जिन्हें बारह भाव कहा जाता है, वो वास्तव में जितनी संसार में व्यवस्थाएं हैं, जिन्हें हम डिपार्टमेंट कह सकते हैं, वो बारह डिपार्टमेंट्स हैं, बारह प्रकार की व्यवस्थाएं हैं। उन बारह प्रकार की व्यवस्थाओं में अलग-अलग संसाधन हैं बारह राशियों के, और फिर प्लैनेट्स उसमें व्यक्ति के रूप में या एक ऑब्जेक्ट के रूप में वहां पर स्थापित हैं। तो जब आप अपनी पत्री में इन डॉट्स को कनेक्ट करते हो तो आपको पता चलता है कि विश्व में आप कहां फिट हो रहे हो। ये जो संसार कर्मों का जग है ना, ये जो संसार है, भगवान कहते हैं ना श्रीमद् भगवद गीता में, भगवान कहते हैं ना श्रीमद् भगवद गीता में कि संसार कर्मों का यज्ञ है। तो कर्मों के इस यज्ञ में आप कहां पर हो, आपकी स्थिति क्या है और आपके डॉट्स कहां कनेक्ट होते हैं जहां से आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं, अपने परम की ओर बढ़ सकते हैं। मेरा देखने का ढंग यह रहा। और चौथा कारक जो है वो है चेष्टाएं। चेष्टाएं हैं कि दो ग्रहों का आपस में क्या रिलेशनशिप है। ये एक मेरा रिसर्च का पार्ट रहा और इसमें मैंने देखा कि कितने डिग्री के अंतराल पर एक ग्रह का दूसरे ग्रह के साथ क्या संबंध रहता है और वो कैसे एक्सपीरियंस होता है। और जब आप ऑनलाइन कोर्स में सीखते हो कि इनकी जो रिलेशनशिप है वो सुखद है कि दुखद है, तो आप हैरान हो जाते हो कि अरे मेरे साथ जीवन में ऐसा ही हुआ। तो खुद रिलेट करना है, जितना अच्छे से खुद रिलेट करेंगे उतना अच्छे से जन्मपत्री को पढ़ना सीख पाएंगे। और पांचवा कारण होता है दैव। श्रीमद् भगवद गीता के अनुसार पांचवा कारक है दैव। दैव क्या है ज्योतिष में? वो है नियति की समय अवधि। इसका अर्थ क्या है कि जो होनी है वो अलग-अलग समय के अंतराल पर होती है, वो दैवी है, वो दैव कारण है। और उसको पराशर ऋषि जो हमारे हुए, जिन्होंने वृहद पराशर होरा शास्त्र दिया, उन्होंने बहुत सुंदर तरीके से टाइमलाइन को डिफाइन किया है, जिसे हम विंशोत्तरी दशा सिस्टम कहते हैं। आप उसको सीखते हैं कि 120 बरस का जो स्पैन है जन्म से लेके, वहां पर कौन सा प्लेनेट कहां आ रहा है और वो प्लेनेट कैसे अफेक्ट कर रहा है आपकी लाइफ को, किस राशि में बैठकर जीवन के किस संदर्भ को एनेबल कर रहा है, और फिर उसके बाद दूसरे संदर्भों से उसका क्या रिलेशनशिप है, उसी रिलेशनशिप के आधार पर आप देखते हो कि आपके जीवन के समीकरण और हालात वैसे ही व्यवस्थित हैं। बस जैसे ये देखना आ जाता है ना, तो जन्मपत्री आपकी एस्ट्रो बायोग्राफी बन जाती है। जब आप उसको पढ़ते हो तो आपको दिखाई देने लग जाता है। और हमारे इस आने वाले ऑनलाइन वैदिक एस्ट्रोलॉजी फाउंडेशन कोर्स में हम लोग इसी को स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, आप रिलेट करेंगे और इंट्यूटिव ट्रेनर्स आपके आपको गाइड करेंगे कि कहाँ पर आप गलती कर रहे हो फॉर्मूला को अप्लाई करने में। और ये 12 दिनों के बाद आप अपनी पत्री के साथ परिवार की जन्म पत्रियां भी पढ़ सकते हो। यही प्रयास रहेगा। और फिर उसके बाद जो आपके आपसी ग्रुप्स हैं उनमें आप डिस्कशंस कर सकते हो।
तो इस प्रकार से ये जो स्ट्रक्चर किया हुआ है कोर्स, वो किया है बहुत ही सिंपलिस्टिक मेथड से कि अपनी पत्री को हम पढ़ सके, इंटरप्रेट कर सके और फिर सही उपचार जो अब तक कारगर रहे हैं, टेस्टेड हैं, उनको कैसे चूज़ करें, कैसे सिलेक्ट करें। मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं, आप लोग सीखने जा रहे हो और कोई स्ट्रेस पहले नहीं लेना है। जिनको ज्योतिष बिल्कुल नहीं आता वो सबसे अच्छा सीख पाते हैं, ऐसा मेरा अनुभव रहा है पिछले कोर्स में। जिनको आता था वो अपने पुराने जो उनके कॉन्सेप्ट थे उनके कारण थोड़ा कंफ्यूजन में रहे, वो जैसे जैसे छटते चले गए वो एक्यूरेटली इंटरप्रेट कर पाए और अपने लिए छोटे-छोटे उपचार कर पाए। कई लोग तो मुझे चिट्ठियां लिख रहे हैं कि उन्होंने कल्पना भी नहीं करी थी, घर से अगर हल्दी अपने घुटने पे लगा ली तो कैसे पेन से रिलीफ मिल गया, क्योंकि उनके टेंथ साइन के ऊपर बृहस्पति की 120 डिग्री की दृष्टि थी और उन्होंने ट्रायल के लिए जैसे ही उन्होंने हल्दी का लेपन किया तो पाया कि कुछ ही घंटों में वो दर्द चला गया जो कई महीने से था। मैं इसके पीछे कोई साइंटिफिक रीजनिंग तो नहीं दे सकता, पर हाँ, ऐसे ऐसे अनुभव अपने पार्टिसिपेंट्स के हुए हैं और ये उनके हैं जिनको ज्योतिष के बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी। So experience Vedic astrology in our online Vedic astrology foundation course. ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।